Prakaashit Vaakyप्रकाशित दो अध्याय ग्यारह से सत्रह पद। जिसके कान हो वह सुन ले कि आत्मा कलीसियाओं से क्या कहता है। जो जय पाए उसको दूसरी मृत्यु से हानि न पहुंचेगी। और पिरगमुन की कलीसिया के दूत को यह लिख कि जिसके पास दो धारी और चोखी तलवार है, वह यह कहता है कि मैं यह तो जानता हूँ कि तू वहाँ रहता है जहाँ शैतान का सिंहासन है, और मेरे नाम पर स्थिर रहता है, और मुझ पर विश्वास करने से उन दिनों में भी पीछे नहीं हटा जिनमें मेरा विश्वास योग्य साक्षी अंतिपास तुम में उस स्थान पर घात किया गया जहाँ शैतान रहता है। पर मुझे तेरे विरुद्ध कुछ बातें कहनी हैं, क्योंकि तेरे यहाँ कितने तो ऐसे हैं जो बिलाम की शिक्षाओं को मानते हैं, जिसने बालाक को इज़राइलियों के आगे ठोकर का कारण रखना सिखाया कि वे मूर्तों के बलिदान खाएँ और वह विचार करें। वैसे ही तेरे यहाँ कितने तो ऐसे हैं जो निकूलियों की शिक्षाओं को मानते हैं। सो मन फिरा, नहीं तो मैं तेरे पास शीघ्र ही आकर अपने मुख की तलवार से उनके साथ लड़ूँगा। जिसके कान हो वह सुन ले कि आत्मा कलीसियाओं से क्या कहता है। जो जय पाए उसको मैं गुप्त मन्ना में से दूँगा और उसे एक श्वेत पत्थर भी दूँगा, और उस पत्थर पर एक नाम लिखा हुआ होगा जिसे उसके पाने वाले के सिवा और कोई ना जानेगा। मसीह में प्रिय भाइयों और बहनों और GCNTV दर्शकों,
사랑하는 성도 여러분, 시청자 여러분, 주님께서 일곱 교회에 주시는 말씀은 모든 시대, 모든 교회에 적용될 수 있습니다.
जो वचन प्रभु ने सात कलीसियाओं को दिए है वो वचन किसी भी कलीसिया पर और किसी भी समय में लागू हो सकते हैं।
서머나 교회에 주신 말씀에 나오는 자칭 유대인이라는 사람들, 주님 이후로 어느 시대나 존재해 왔고 이런 사람들로 인한 사단교회도 계속 존재해 왔지요.
वे जो अपने आप को यहूदी कहते हैं, जिनके बारे में स्मुरना को दिए हुए वचन में लिखा गया है, वे यीशु मसीह के समय से ही है और वैसे ही शैतान की सभाएँ भी है।
마귀가 주를 믿는 사람들을 옥에 던져 시험하고 환난을 받게 하는 일도 계속되어 왔고요.
परमेश्वर के विश्वासी जिन्हें जेल में डाला गया, जिनके ऊपर शत्रु दुष्ट और शैतान ने जो सताव, क्लेश और दुख लाए, वे आज भी जारी है
그리고 이러한 현상들은 주님께서 우리를 다시 데리러 오시는 그날까지도 계속되어질 것입니다.
और यह तब तक होता रहेगा जब तक कि प्रभु हमें लेने वापस नहीं आ जाता।
주님의 이름으로 복음을 전파하는 것, 더욱이 권능의 역사가 나타나는 곳에는 항상 자칭 유대인이라는 사람들, 이들로 인해 복음 전파가 방해를 받게 되며 권능을 베푸는 사람들이 핍박을 받는 것이죠.
सुसमाचार का प्रचार प्रभु के नाम से जहाँ कहीं भी होगा, खासतौर पर जहाँ परमेश्वर की सामर्थ्य प्रकट होगी, वहाँ पर इस तरह के यहूदी होंगे जो सुसमाचार को प्रचार करने से रोकेंगे और उन लोगों को सताएँगे जो परमेश्वर की सामर्थ्य को प्रकट करते हैं।
주님께서 서머나 교회에 주신 말씀을 장차 본교회가 이루어야 할 북한 선교의 사명과 연관지어 설명한 것도 바로 이러한 이유에서입니다.
इसी वजह से मैंने स्मुरना को दिए हुए वचन को उत्तरी कोरिया मिशन से संबंधित करके बताया था, जिसे इस कलिसिया को अभी पूरा करना है।
서머나 교회에 준 꼭 본교의 사명은 북한
मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि स्मुरना की कलिसिया को दिया हुआ वचन वो विशेष रूप से उत्तरी कोरिया मिशन के लिए हो, वो मिशन जो इस कलिसिया को सौंपा गया है, बल्कि यह उस परिस्थिति को दर्शाता है जो कहीं भी हो सकती है जहाँ सुसमाचार का प्रचार होता है और परमेश्वर की सामर्थ्य प्रकट होती है।
선교에만 국한된다는 의미가 아니라 주의 복음을 전하고 권능을 나타내는 곳이라면 어느 곳에서나 일어날 수 있는 상황을 설명한 것이지요. 그러므로 중요한 것은 주의 이름으로 복음이 전파되고 더욱이 큰 권능의 역사들이 나타나는 반드시 원수 마귀 사단의 방해가 크게 있다는 사실을 깨달아서 늘 깨어 기도하며 믿음으로 승리해야 한다는 것입니다.
मगर महत्वपूर्ण बात यह है कि आपको यह एहसास करना है कि शत्रु दुष्ट और शैतान के द्वारा बड़ी बाधा उत्पन्न होगी यदि प्रभु के नाम से सुसमाचार का प्रचार होगा, खास तौर पर जब परमेश्वर की महान सामर्थ्य प्रकट होती है। इसलिए आपको सचेत रहना है, जागृत रहना है कि आप इसे पार कर सकें।
서머나 교회는 바로 이러한 상황에 있는 모든 교회들의 모델이 되는 것이지요.
स्मुरना की कलिसिया तमाम कलिसियाओं का एक नमूना है इस तरह की परिस्थिति में।
서머나 교회는 예수 그리스도를 믿기 때문에 받아야 하는 여러 가지 환난과 핍박이 있었습니다.
स्मुरना की कलिसिया ने अलग अलग प्रकार के क्लेश और सताव का सामना किया क्योंकि उन्होंने प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास किया।
자칭 유대인이라 하는 자들의 훼방도 있었고 마귀가 주는 시험 환난도 있었지요.
जो अपने आप को यहूदी कहते थे, उन्होंने बाधाएँ उत्पन्न की। क्लेश और पीड़ाएँ शत्रु दुष्ट और शैतान की ओर से भी थी।
그런데 이러한 서머나 교회에 대해 주님께서는 죽도록 충성하라.
मगर प्रभु ने उन्हें उत्साह का वचन दिया और प्रभु ने कहा कि प्राण देने तक विश्वासी रहे तो मैं तुझे जीवन का मुकुट दूँगा।
그리하면 내가 생명의 면류관을 네게 주리라는 권면의 말씀을 주십니다.
वे पहले से पीड़ा में थे प्रभु के नाम के चलते, और और भी दुष्ट के द्वारा वो क्लेश और सताव का सामना करने पर थे।
주님의 이름으로 고난을 받았고 또 앞으로도 마귀로 인해 시험 환난을 받게 될 그들에게 내가 너희의 수고를 다 안다.
मगर प्रभु ने यह कहकर उन्हें तसल्ली नहीं दी कि मैं तुम्हारे काम, तुम्हारी पीड़ाएँ जानता हूँ, थोड़ा सा और सह लो।
조금만 더 참고 인내해라. 이렇게 위로의 말씀을 하신 것이 아니었지요. 오히려 더 충성하되 죽도록 충성하라 말씀하셨다는 사실입니다.
बल्कि प्रभु ने उन्हें कहा कि और भी अधिक विश्वासी रहे प्राण देने तक।
그것은 서머나 교회가 더 큰 축복과 상급을 받을 수 있도록 하시기 위한 것이었지요.
उसने ऐसा इसलिए किया क्योंकि वो चाहता था कि वे और भी महान आशीषें पाएँ, और भी महान और बड़े प्रतिफल पाएँ।
서머나 교회가 주의 이름으로 받았던 모든 시험과 환난과 핍박은 반드시 그들에게 축복과 상급이 됩니다.
स्मुरना की कलिसिया निश्चित रूप से तमाम क्लेश और आजमाइशों और सताव के लिए प्रतिफल पाएँगे जो उन्होंने प्रभु के नाम से सहा है।
하지만 단지 시험 환난과 핍박을 잘 견뎌내고 승리하는 것만으로는 하나님 앞에서 온전한 칭찬이 될 수가 없지요.
मगर क्लेशों को, आजमाइशों को और सताव को सिर्फ सहना और पार करना वो परमेश्वर की नज़रों में प्रशंसा के काबिल नहीं हो सकता, क्योंकि आपकी प्रशंसा सिर्फ इसीलिए नहीं होगी कि आपने वही किया जो आपको करना चाहिए था।
칭찬이란 마땅히 할 바를 했다 해서 받을 수 있는 것이 아닙니다. 자신이 해야 할 것 이상으로 넉넉히 넘치도록 이뤄내었을 때 비로소 칭찬받을 자격이 있지요.
जो आपको करना है जब आपने उससे बढ़कर किया है, तब आप वास्तविकता में प्रशंसा के काबिल हैं। इसलिए ये स्वाभाविक है कि परमेश्वर की संतान क्लेश और सताव का सामना करते हैं प्रभु के नाम के लिए।
그런데 하나님의 자녀로서 주의 이름으로 핍박과 환난을 겪는 것은 어찌 보면 당연한 것입니다.
इसीलिए स्मुरना की कलीसिया बड़ी आशीष और प्रतिफल प्राप्त कर सकें, इसलिए प्रभु ने उन्हें तसल्ली का वचन नहीं दिया, बल्कि उनसे विनती की, ये कहते हुए कि प्राण देने तक विश्वास योग्य रहे।
그래서 주님께서는 서머나 교회가 더 큰 축복과 상급을 받도록 하시기에 위로의 말씀보다는 죽도록 충성하라는 권면의 말씀을 주신 것이지요.
그런데 여기서 죽도록 충성한다는 것이 단지 눈에 보이는 육적인 충성만을 의미하는 것이 아니라 했습니다.
और यहाँ पर मैं आपको पहले से ही बता चुका हूँ कि प्राण देने तक विश्वास योग्य रहने का मतलब सिर्फ़ शारीरिक विश्वास योग्यता नहीं होती है।
죄와 피 흘리기까지 싸워서 악은 모양이라도 벗어버리고 나라는 것이 없고 오직 내 안에 진리인 하나님의 말씀 안에 있어서 말씀대로 온전히 지켜 행하는 것.
परमेश्वर के वचनानुसार पाप के विरुद्ध प्राण देने तक संघर्ष करना, हर प्रकार की बुराई को दूर करना और खुद में कोई आपा ना रखना, कोई स्वार्थ ना रखना, यही आत्मिक अर्थ है परमेश्वर के वचन पर विश्वास रखने का, जो कि सत्य है, और पूरी तरह से वचन में निवास करने का।
이것이 바로 죽도록 충성하라는 말씀에 담긴 영적인 의미이죠.
जब आपके पास शारीरिक विश्वास योग्यता के साथ साथ ये आत्मिक गुण होते हैं तो यह सच्ची आत्मिक विश्वास योग्यता बन जाती हैं और यह सिद्ध प्रतिफल बनता है।
그러면서 육적으로도 충성할 때가 이것이 진정한 영적인 충성이 되는 것이며 온전 상급도 된다는 사실입니다. 육적인 충성은 아무리 많이 했다 해도 그것만으로는 온전한 상급이 될 수가 없지요.
चाहे आपके पास कितनी ही शारीरिक विश्वास योग्यता क्यों ना हो, वो सिद्ध प्रतिफल नहीं बन सकता। जीवन का मुकुट उन्हें दिया जाएगा जो प्राण देने तक आत्मिक रूप से विश्वास योग्य हो, और वे तीसरे स्वर्ग के राज्य में या उसे ऊँचे भी जा सकते हैं।
영적으로 죽도록 충성한 사람들에게 생명의 면류관이 주어지는 것이며 삼천층 이상의 천국에도 들어갈 수가 있는 것입니다.
मगर यद्यपि ऐसी प्रतिज्ञा दी भी गई है वचन में, मगर इसका कोई फ़ायदा नहीं होगा उन लोगों के लिए यदि वे अपने कानों को सुनने के लिए ना फेरें।
그러나 아무리 이러한 약속의 말씀이 있다 해도 듣는 사람 중에서 그 말씀에 귀 기울이지 않는다면 아무 소용이 없다는 사실입니다.
यूहन्ना दस अध्याय तीन और चार पद कहता है, उसके लिए अर्थात प्रभु के लिए द्वारपाल द्वार खोल देता है और भेड़ उसका शब्द सुनती हैं और वह अपनी भेड़ों को नाम ले लेकर बुलाता है और बाहर ले जाता है।
요한복음 10장 3절에서 4절에 문지기는 그를 위하여 즉 목자를 위하여 문을 열고 양은 그의 음성을 듣나니 그가 자기 양의 이름을 불러 인도하여 내고 자기 양을 다 내어 놓은 후에 앞서가면 양들이 그의 음성을 아는고로 따라오되 오직 주님께 속한 양만이 목자 되신 주님의 음성을 알고 그 음성을 따라가게 되어 있지요.
और जब वह अपनी सब भेड़ों को बाहर निकाल चुकता है तो वह उनके आगे आगे चलता है और भेड़ें उसके पीछे पीछे हो लेती है, क्योंकि वे उसका शब्द पहचानते हैं। इसी प्रकार से केवल वही भेड़ें जो प्रभु से संबंध रखती है, वही चरवाहे का शब्द सुनती है प्रभु का और उसके पीछे पीछे चलती है।
이와 마찬가지로 성령 받고 하나님의 자녀가 되어 자기 안에 성령을 모시고 있는 사람은 성령께서 하시는 말씀을 듣고 따르게 됩니다.
उसी प्रकार से जिन्होंने पवित्र आत्मा पाया है और परमेश्वर के संतान बन गए हैं और जिनके हृदय में पवित्र आत्मा है, वे पवित्र आत्मा की आवाज़ को सुनेंगे और उसके पीछे पीछे चलेंगे।
11절 전반절에 귀 있는 자는 성령이 교회들에게 하시는 말씀을 들을지어다 하셨는데 여기서 말씀하는 귀란 육의 귀가 아니라 성령 귀를 하나님의 자녀로서 당연히 성령의 음성을 들을 수 있는 영적인 귀를 말씀하시는 것이지요.
Prakaashit Vaakya दो अध्याय ग्यारह पद में लिखा है, जिसके कान हो वह सुन ले कि आत्मा कलिसियाओं से क्या कहता है। यहाँ पर कान शारीरिक कान को नहीं दर्शाता, यह आत्मिक कान को दर्शाता है, जिसके द्वारा परमेश्वर की संतान जिन्होंने पवित्र आत्मा पाया है, वो पवित्र आत्मा की आवाज़ को सुन सकें।
여러분도 바로 이 영적인 귀를 가져야 합니다.
अवश्य ही आपके पास ये आत्मिक कान होने चाहिए। अवश्य ही आपके पास ऐसे कान होने चाहिए जो सत्य सुन सकें, सत्य में अंतर कर सकें।
진실을 들을 수 있고 참을 분별할 수 있는 귀를 가져야 하지요. 우리를 모든 진리 가운데로 인도하시며 하나님의 마음과 뜻에 대해 알려주시는 성령의 음성을 수 있는 귀가 필요합니다.
हम सभी के पास वो कान होने चाहिए जो पवित्र आत्मा की आवाज़ सुन सकें, जो हमें सत्य में ले जाता है और हमें योग्य बनाता है कि हम परमेश्वर की हृदय और इच्छा को जान सकें।
그래야 하나님의 말씀도 들을 수가 있는 것이며 말씀을 들었을 때 그 안에 담긴 영적인 의미도 깨달을 수가 있지요.
केवल तभी हम परमेश्वर का वचन सुन सकते हैं और जब हम परमेश्वर का वचन सुनते हैं तो हम उसमें आत्मिक अर्थ को भी समझ सकते हैं, जो भी है।
그런데 이렇게 하나님의 말씀을 듣고 깨달으며 성령의 음성을 들을 수 있는 영적인 귀는 마음 안에 악이 없는 만큼 더 밝아집니다.
ये आत्मिक कान जो परमेश्वर का वचन समझ सकते हैं, सुन सकते हैं, जो पवित्र आत्मा की आवाज़ सुन सकते हैं, वे उतने ही तेज होंगे जितना आप अपने हृदय की बुराई को घटाते हैं। दूसरे शब्दों में, जितनी कम बुराई आपके हृदय में होंगी, उतने ही तेज और सटीक आपके आत्मिक कान आपके पास होंगे।
다시 말해 악이 없는 더 밝게 들을 수 있는 영적인 귀를 가지게 되지요.
और दूसरी तरफ़ जितनी अधिक आपके पास बुराई होगी, उतने ही मंद आपके कान होंगे।
반면에 악이 있는 만큼 영적인 귀는 어두워져서 하나님의 말씀을 바로 깨닫지 못하고 성령의 음성을 들을 수가 없습니다.
आप समझ नहीं पाएँगे जब आप वचन को सुनेंगे और आप पवित्र आत्मा की आवाज़ नहीं सुन सकते।
대신 사단의 음성을 들어가게 되지요.
बजाय इसके शैतान की आवाज़ सुनी जा सकती है।
그러나 아직은 비록 마음에 악이 있어서 성령의 음성을 밝히 듣지 못한다 해도 단에서 선포되는 하나님의 말씀에만 예와 아멘으로 순종해 나간다면 신속히 성령의 음성도 밝히 듣는 단계에 이를 수가 있습니다.
परंतु यद्यपि साफ़ रूप से आप पवित्र आत्मा की आवाज़ नहीं सुन सकते, क्योंकि अभी भी आपके हृदय में बुराई है, मगर जब तक आप परमेश्वर के वचन का पालन करते रहेंगे, जिसका प्रचार बेदी से होता है और वो भी केवल हाँ और आमीन के साथ तो आप जल्दी ही ऐसे स्तर पर पहुँच सकते हैं जहाँ पवित्र आत्मा की आवाज़ को सुन सकते हैं।
그렇게 되면 범사를 하나님 말씀에 비추어 분별할 수 있는 능이 생김으로 어떠한 시험, 환란과 위협도 이길 수가 있지요.
तो फिर आपके पास निपुणता होगी कि आप सब कुछ परमेश्वर के वचनानुसार पहचान पाएँगे और किसी भी प्रकार की आजमाइश, क्लेश, सताव या अभिलाषा को आप पार कर सकते हैं और साथ ही आप संसार के अंधकार को भी हरा सकते हैं और असत्य की बुराई को जीत सकते हैं।
또한 세상의 어두움을 물리치고 비진리의 죄악들과 싸워 이길 수가 있고요. 바로 이처럼 하나님의 말씀에 따라 세상의 죄악들을 싸워 버리고 진리 안에서 살아가는 사람을 가리켜 이기는 자라 말씀하고 있습니다.
प्रभु कहता है कि ऐसा व्यक्ति जो संसार की बुराई को दूर करता है और सत्य में निवास करता है परमेश्वर के वचनानुसार, वो वही है जो जय पाएगा।
여러분들은 다 이기는 자, 어, 대부분 이기는 자이시겠죠?
आप सभी यहाँ पर वो वो है जो जय पाते हैं, है कि नहीं?
그리고 이렇게 이기는 자도 둘째 사망의 해를 받지 아니하리라 하셨지요.
और वो कहता है, जो जय पाए उसको दूसरी मृत्यु से हानि न पहुंचेंगी।
그러면 둘째 사망의 해란 무엇일까요?
ये दूसरी मृत्यु क्या है?
둘째 사망이 있다면 첫째 사망도 있다는 말씀인데 첫째 사망은 바로 사람의 육의 생명이 끝나는 육적인 죽음을 말합니다.
दूसरी मृत्यु से पहले पहली मृत्यु अवश्य होनी चाहिए। पहली मृत्यु उस मृत्यु को दर्शाती है जब एक व्यक्ति का शारीरिक जीवन समाप्त हो जाता है,
그리고 둘째 사망이란 바로 사람의 주인인 영혼이 영원히 꺼지지 않는 지옥불에 떨어지는 말하지요.
और दूसरी मृत्यु उस मृत्यु को दर्शाती है जब आत्मा जो कि मनुष्यों का स्वामी है अनंत ना बुझने वाली आग में गिर जाता है।
계시록 20장 12절에서 15절에 보면 또 내가 보니 죽은 자들이 우렁 대서 그 보좌 앞에 섰는데 책들이 펴 있고 또 다른 책이 펴졌으니 곧 생명책이라.
Prakaashit Vaakyप्रकाशित वाक्य 20 अध्याय 12 से 15 पद में कहता है, फिर मैंने छोटे बड़े सब मरे हुओं को सिंहासन के सामने खड़े हुए देखा और पुस्तकें खोली गई और फिर एक और पुस्तक खोली गई, अर्थात जीवन की पुस्तक।
죽은 자들이 자기 행위를 따라 책들에 기록된 대로 심판을 받으니 바다가 그 가운데서 죽은 자들을 내어주고 또 사망과 음부도 그 가운데서 죽은 자들을 내어주매 각 사람은 자기의 행위대로 심판을 받고 사망과 음부도 불못에 던지니 이것은 둘째 사망 곧 불못이라.
और जैसे उन पुस्तकों में लिखा हुआ था, उनके कामों के अनुसार मरे हुओं का न्याय किया गया। और समुद्र ने उन मरे हुओं को जो उसमें थे दे दिया, और मृत्यु और अधोलोक ने उनके मरे हुओं को जो उनमें थे दे दिया, और उनमें से हर एक के कामों के अनुसार उनका न्याय किया गया। और मृत्यु और अधोलोक भी आग की झील में डाले गए। यह आग की झील तो दूसरी मृत्यु है।
누구든지 생명책에 기록되지 못한 자는 불못에 던지오더라.
और जिस किसी का नाम जीवन की पुस्तक में लिखा हुआ न मिला, वह आग की झील में डाला गया।
생명책에 기록되었어도 하나님이 지워버리시고 흐려버리, 흐려버리시, 그 이름을 흐려버리, 지워버리면 생명책에 이름이 기록되지도 않겠죠.
यद्यपि आपका नाम जीवन की पुस्तक में क्यों ना लिखा गया हो, जब परमेश्वर उसे काट दें, जब परमेश्वर उसे मिटा डालें, तो वो मिट जाएगा, फिर वो वहाँ नहीं रहेगा।
그래서 보면 또 내가 보니 죽은 자들 거론돼서 그 보좌 앞에 책들이 책들이 펴 있고 복수로 나오죠.
मैंने छोटे बड़े सब मरे हुओं को सिंहासन के सामने खड़ा हुआ देखा। पुस्तकें खोली गई, फिर एक और पुस्तक खोली गई, अर्थात जीवन की पुस्तक।
책들이 펴 있고 또 다른 책이 펴졌으니 곧 생명책이라.
आपका नाम, मेरा नाम, तमाम विश्वासियों का नाम जीवन की पुस्तक में लिखा गया है।
그 책들이 펴 있고 또 다른 책이 펴졌으니 곧 생명책이라.
우리 믿는 자는 생명책에 기록되어 있고 그에 의해 이제 상급 심판이 주어지고 다른 책, 생명책이 아닌 다른 책에 기록된 자들은 그 기록된 데에 대해서 기록된 것대로 심판을 받게 되는 것이죠.
और उसी के आधार पर प्रतिफल निर्धारित होंगे। और जिनका नाम जीवन की पुस्तक में नहीं लिखा गया है, उनका न्याय दूसरे तरीके से होगा। इसीलिए मैं आपको कहता रहता हूँ,
그래서 어, 그 책이 하나님 말라고
मैं आपको कहता रहता हूँ कि आप पाप ना करें जो मृत्यु की ओर ले जाते हैं।
사망 이르는 죄를 짓지 말라고 하는 사망 이르는 회개가 되지 않으니까 하나님 회개의 주시지 않으니까 어, 이제 그로부터 하나님께 이 생명책이 아닌 책에 이름이 흐려져 버려요.
मृत्यु की ओर ले जाने वाले पाप, यदि आप मृत्यु की ओर ले जाने वाले पाप करें तो आप पश्चाताप नहीं कर सकते, क्योंकि परमेश्वर आपको पश्चाताप की आत्मा नहीं देता। चाहे आपका नाम जीवन की पुस्तक में क्यों ना था, पर जब आप मृत्यु की ओर ले जाने वाला पाप करते हैं तो जीवन की पुस्तक से आपका नाम काट दिया जाता है और आपका पाप दूसरी किताब में लिख लिया जाता है।
다른 책에 그 죄도 낱낱이 기록이 돼요. 우리 믿는 사람들은 회개하면 돌이키면 죄사함을 받지.
जब विश्वासी पश्चाताप करते हैं, मन फिराते हैं तो वे क्षमा पा सकते हैं, मगर मृत्यु की ओर ले जाने वाला पाप परमेश्वर के द्वारा क्षमा नहीं हो सकता और उसे लिख लिया जाता है और अंतिम न्याय के दिन उसका न्याय होगा।
이제 이렇게 사망이 죄가 사함받지 못하고 하나님 용서하지 않으니까 그 거기에 그로부터 인해 지어진 모든 죄로 기록되어 남아 심판날에 심판을 받게 되는 거죠.
अंतिम न्याय के दिन
자, 세상의 비진리와 죄악 가운데 살아가며 하나님의 진리의 말씀 안에 살지 못한 사람, 곧 이기는 자가 되지 못한 사람은 결국 세세토록 꺼지지 않고 구덩이도 타지 않는 지옥불 속에서 영원히 당하는 둘째 사망의 해를 당하게 되지요.
वे लोग जो असत्य और बुराई में जीवन निवास करते हैं, वचनानुसार जीवन नहीं जीते सत्य के वचन के अनुसार, दूसरे शब्दों में जो जय नहीं पाएगा दूसरी मृत्यु से उसे हानि पहुंचेगी। दूसरे शब्दों में उसे आग की झील में डाला जाएगा, अनंत ना बुझने वाली आग में, जहां का कीड़ा कभी नहीं मरता है।
반면에 하나님의 말씀을 듣고 지키는 사람들, 그래서 시험이 오고 환난이 와도 흔들리지 않고 빛 가운데 꿋꿋이 서서 기도하며 승리한 사람들은 둘째 사망의 해를 받지 않고 영생의 길로 가게 되는 것입니다.
दूसरी तरफ वे लोग जो वचनों को सुनते और वचन में निवास करते हैं, वे ज्योति में निवास करते हैं और प्रार्थनाओं से सताव और क्लेश को पार करते हैं और उनकी हानि दूसरी मृत्यु से ना होंगी और अनंत जीवन के मार्ग पे वे चले जाएंगे।
그래서 우리 구원의 길은 좁은 길이라고 하죠.
इसीलिए वो मार्ग जो हमें उद्धार की ओर ले जाता है वो संकरा मार्ग है, है कि नहीं?
세상 사람 마음대로 꽃취하고 하고 그런 넓은 길이 아니라 구원하는 사람, 구원의 길은 좁은 길이라고 말씀하는 거지요.
वो कोई चौड़ा मार्ग नहीं है जहां आप तमाम आनंद को ले सके जो संसार के लोग लेते हैं। उद्धार का मार्ग संकरा मार्ग है।
저는 이 말씀을 들으신 여러분 모두 결코 둘째 사망의 해를 당하지 아니하고 천국에 이르기를 간절히 바랍니다.
मेरी ईमानदारी से ऐसी आशा है कि आप में से कोई भी जो इस संदेश को सुन रहे हैं दूसरी मृत्यु से हानि ना पाए और आप सब के सब स्वर्ग में प्रवेश कर सकें।
하나님께서 저에게 한번 맡겨주신 영혼을 저는 하나라도 잃지 않고 모두 천국으로 인도받기를 간절히 바라지요.
निष्ठा के साथ मैं आशा करता हूं कि एक भी आत्मा को मैं ना खोऊं जिसे परमेश्वर ने मुझे सौंपा है, बल्कि उन सबों को स्वर्ग की ओर ले जाऊं।
그러므로 여러분은 모두가 장차 주님께서 우리를 데리러 오실 때가 되어 알곡과 곰팡이를 가르실 때에 든든한 알곡으로 나오셔서 주님과 함께하는 혼인잔치의 기쁨으로 참여하시기를 우리 주 예수 그리스도의 이름으로 축원합니다.
जब प्रभु वापस आता है हमें लेने और जब वो गेहूं को भूसी से अलग करेगा, मैं प्रभु यीशु मसीह के नाम से प्रार्थना करता हूं कि आप गेहूं बन सकें और प्रभु के साथ विवाह भोज में शामिल हो सकें।
사랑하는 성도 여러분, 지금부터는 일곱 교회 중에 세 번째로 버가모 교회에 대해 말씀드리도록 하겠습니다.
मसीह में प्रिय भाई और बहनों, अब के बाद मैं आपको पिरगमुन की कलीसिया के बारे में बताऊंगा।
버가모 교회는 주님으로부터 칭찬과 책망을 모두 들은 교회입니다.
पिरगुमन की कलिसिया वो कलिसिया है जिसको दोनों ही डांट और प्रशंसा के वचन मिले।
여러 가지 핍박과 어려움 속에서도 믿음을 지킨 것에 대해서는 칭찬을 받았으나 그들 중에는 사단의 유혹에 빠져 세상과 짝하고 잘못된 이단 사상에 이끌려 사망의 길로 가는 사람들도 있었기에 이에 대해서는 또한 책망을 들었지요.
इस कलिसिया की प्रशंसा इसीलिए हुई क्योंकि बहुत से सताव में और मुश्किलों में भी वह विश्वास में बनी रही, मगर इसे दोषी भी ठहराया गया, क्योंकि वहाँ कुछ ऐसे सदस्य थे जो शैतान की अभिलाषा में पड़ गए, जिन्होंने संसार से समझौता कर दिया, संसारिक विचारों में आ गए और मृत्यु की ओर चले गए।
먼저 본문 12절에 보면 버가모 교회의 사자, 즉 버가모 교회를 담당하는 주의 종에게 편지하기를 좌우에 날선 검을 가진 이가 가라사대 있습니다.
बारह आयत में लिखा है, और पिरगुमन की कलिसिया के दूत को यह लिख कि जिसके पास दो धारी और चोखी तलवार है, वह यह कहता है, जिसके पास दो धारी चोखी तलवार है।
좌우에 날선 검을 가진 이가 가라사대.
यहाँ पर चोखी दो धारी तलवार का मतलब है परमेश्वर का वचन।
여기서 좌우에 날선 검이란 하나님의 말씀을 비유한 것이죠.
इब्रानियों चार बारह में लिखा है, क्योंकि परमेश्वर का वचन जीवित और प्रबल और हर एक दोधारी तलवार से भी अधिक चोखा है और जीव और आत्मा और गांठ गांठ और गूदे गूदे को वार पार छेदता है और मन की भावनाओं और विचारों को जांचता है।
히브리서 4장 12절에 하나님의 말씀은 살았고 공격력이 있어 좌우의 날선 어떤 검보다도 예리하여 혼과 영과 및 관절과 골수를 찔러 쪼개기까지 하며 또 마음의 생각과 뜻을 감찰하나니 말씀했습니다. 그리고 이렇게 좌우의 날선 검과 같은 하나님의 말씀을 가지신 분은 바로 예수 그리스도, 우리 주님이십니다.
और जिसके पास परमेश्वर का वचन है, जो दोधारी तलवार से भी चोखा है, वो हमारा प्रभु यीशु मसीह है।
요한복음 1장 14절에 보면 예수님은 말씀이 육신이 되어 이 땅에 오신 분으로서 말씀 자체이신 하나님과 근본 하나이시지요.
जैसे कि यूहन्ना एक अध्याय चौदह पद में लिखा है, यीशु वो वचन है जो देहधारी हुआ और हमारे बीच में डेरा किया। वो परमेश्वर के साथ एक है जो कि अपने आप में वचन है।
그러니 주님은 당연히 하나님의 말씀을 온전히 가지고 계신 분입니다.
इसीलिए प्रभु के पास निश्चित रूप से संपूर्ण परमेश्वर का वचन है। और अब ये परमेश्वर का वचन जो दो धारी तलवार से भी कहीं अधिक चोखा है, कैसे हमारे ऊपर कार्य करता है?
그러면 이처럼 좌우에 날선 어떤 검보다 예리한 하나님의 말씀이 어떻게 역사되어지는 것일까요? 하나님의 말씀은 살아있어서 그 안에 생명이 있습니다.
परमेश्वर का वचन जीवित है, उसमें जीवन है।
세상의 그 어떤 책도 살아 역사하는 책은 없고 그 안에 생명이 담겨 있는 없지만 하나님의 말씀만은 우리가 믿고 행할 때 말씀 그대로 살아 역사되며 영혼을 살리는 생명의 역사가 나타나지요.
ऐसी कोई भी पुस्तक नहीं जो जीवित हो और जिसमें जीवन हो, केवल परमेश्वर का वचन ही जीवित है। और जब हम उस पर विश्वास करते हैं और वचनानुसार जीते हैं तो वह हमारे लिए कार्य करता है और आत्मा को जीवित करने का कार्य प्रकट होता है। भजन संहिता सैंतीस अध्याय चार पद में लिखा है, यहोवा को अपने सुख का मूल जान और वह तेरे मनोरथों को पूरा करेगा।
예를 시편 37편 4절에 보면 또 여호와를 기뻐하라. 저가 내 마음의 소원을 이루어 주시리로다. 여호와를 기뻐하라. 저가 내 마음의 소원을 이루어 주시리로다.
यहोवा को अपने सुख का मूल जान, वह तेरे मनोरथों को पूरा करेगा।
마음의 소원을 이루어 주신다. 여러분 마음의 소원 없는 분이 어디 있습니까?
सभी के पास कोई ना कोई इच्छाएँ होती हैं, है कि नहीं?
우리 마음의 소원 응답을 구원하시고 여호와를 기뻐하면 되지 않겠습니까?
क्या आपको लगता नहीं कि ये तो बड़ा साधारण है? अपने मनोरथों को पूरा करने के लिए परमेश्वर को अपने सुख का मूल जानना है।
너무나 쉬운데도 여러분 신앙생활을 그렇게 못하더라 이 말입니다.
मगर आप अपना विश्वासी जीवन ऐसे जीते ही नहीं हैं।
좀 시험 들고 환란이 오고 핍박을 받으면 얼굴에 그냥 주름이 잡히고 얼굴이 바뀌더라고요.
जब आप आजमाइश में पड़ते हैं, क्लेश में पड़ते हैं, तो आपका चेहरा बदल जाता है। आपके ऊपर कोई आनंद नहीं रहता, कोई धन्यवाद, कोई स्वर की आशा नहीं रहती आपके पास।
음, 그런 얼굴이 바뀌죠. 기쁨도 없고 감사도 없고 소망도 없고.
여호와를 기뻐하라. 제가 내 마음의 소원을 이루어 주시리로다.
परंतु यहोवा को अपने सुख का मूल जान, वह तेरे मनोरथों को पूरा करेगा।
이래 때문에 우리가 믿음 생활 잘해서 신성부 영으로 들어가고 그리고 온영으로 들어가서 여호와를 기쁘게 되면 바로 마음의 소원도 이루어진다는 얘기죠.
जब आप मेहनती विश्वासी जीवन जीते हैं, आत्मा संपूर्ण आत्मा में आते हैं, परमेश्वर को अपने सुख का मूल जानते हैं, तो आप अपने मनोरथों को प्राप्त करते हैं। ये यहाँ लिखा हुआ है।
여러분이 이 말씀을 진정 마음에서 믿는다면 이 말씀에 따라 하나님을 기쁘시게 할 것이 무엇인가를 찾아서 행해 보시기 바랍니다.
यदि सचमुच आप इस वचन पर विश्वास करते हैं तो कृपया इस वचन के अनुसार आप ढूंढें कि परमेश्वर को क्या प्रसन्न करता है और उस पर चलने लग जाएं।
히브리서 11장 6절에 하나님께서는 믿음을 기뻐하시고 잠언 11장 20절에 행위가 온전한 자를 기뻐하신다 이거예요.
परमेश्वर विश्वास से प्रसन्न होता है, जैसे कि इब्रानियों ग्यारह छह में लिखा है, और साथ ही वो दोष रहित चाल चलन से भी प्रसन्न होता है, जैसे कि नीति वचन ग्यारह बीस में लिखा है।
즉 믿음 내 보이는 걸 기뻐하신다 이 말이에요.
दूसरे शब्दों में, परमेश्वर पिता प्रसन्न होते हैं जब आप उसे अपना विश्वास दिखाते हैं।
믿음 내 보이는 거. 제가 많은 간증을 옛날에 또 저에 대한 간증을 해드렸지만 이걸 믿음으로 받은 분들이 얼마나 있습니까?
जब मैंने आपको अपनी गवाही दी थी, आप में से कितनों ने उसे विश्वास से ग्रहण किया? कितनों ने उसे विश्वास से ग्रहण किया और उसे अपना भोजन बनाया?
정녕 내게 양식 삼아 믿음으로 받은 분들이 얼마나 있습니까?
मेरी गवाही से केवल कुछ ही है।
또 그걸 믿음으로 받을 수 있는 분이 뭐 별로 없고요.
एक व्यक्ति ने मुझसे कहा,
아까 어떤 분이 기도받으러 와서 병원으로 가려고 했는데 먼저 기도받으러 왔어요.
उसने कहा कि मैं सबसे पहले हॉस्पिटल जाना चाहता था, लेकिन मैंने अपना मन बदल दिया कि मैं आपसे प्रार्थना ग्रहण करूंगा।
무슨 아프면 병원 생각부터 하죠.
जब लोग बीमार होते हैं तो वो हॉस्पिटल के बारे में सोचते हैं, मगर जब मैं मृत्यु के कगार पर था, मैंने हॉस्पिटल जाने के बारे में नहीं सोचा, ना मेरे परिवार ने।
저는 죽어가면서도 병원 생각을 안 했어요. 가족도 다 마찬가지. 우리 머리를 일꾼들이 저와 함께 저 죽어가는 모습을 90년대 봤으니까 가족도 저도 아무도 병원 꺼내지 마.
1990 के दशक में तमाम चर्च के लीडर्स मरते हुए मुझे देख रहे थे। मेरे परिवार के एक भी सदस्य ने हिम्मत नहीं की मुझे हॉस्पिटल ले जाने की।
제 머릿속에 생각도
मेरे किसी भी परिवार के सदस्य ने इसके बारे में सोचा ही नहीं।
어떤 일을 이미경 목사가 딸이 교통사고를 당했어도 개척 전에
जब मेरी दूसरी बेटी पास्टर मीग्यंग ली को कार से ठोकर लगी और मेरी पहली बेटी के पूरे शरीर में फोड़े निकल आए थे,
또 이미영 목사가 개척 전에 신학교 가니까 이제 여름 방학 기도해야 할 날이 안 나는데 온 몸이 아주 악창으로 아주
उस वक्त मैं सेमिनरी का विद्यार्थी था। इस चर्च को शुरू करने से पहले जब मैं प्रार्थना पहाड़ से वापस आया, उनके पूरे शरीर पर फोड़े निकल आए थे। गर्मी के दिन थे, हमारे पास कोई एसी नहीं था।
온몸이 막 부스러기.
वो हिल भी नहीं पा रही थी।
몸을 그 더운 여름에 선풍기가 있습니까?
जब भी वह अपने शरीर को मोड़ती थी या मरोड़ती थी
에어컨 방 하나에서 산기도를 금식하고 돌아와 보니 온몸이 그냥 그,
तो खून निकल आता था उन फोड़ों से। उस वक्त भी मैंने हॉस्पिटल जाने के बारे में नहीं सोचा।
부스러기로 다 쪄가지고 몸을 움직이는 사이사이에 피들이 막 흘러나오는 거예요.
यहां तक कि पूरे शरीर में उनके फोड़े थे। ना ही मेरी पत्नी ने सोचा।
그래도 병원 생각해보지 않았어요. 그 또 집에서 지키는 기도원장도 마찬가지고 또 이수진 목사 셋째 딸 뇌출혈 쓰러졌어요.
जब मेरी तीसरी बेटी पास्टर सुशील ली मस्तिष्क रक्तस्राव की वजह से गिर गई थी, उस वक्त भी हमने हॉस्पिटल जाने के बारे में नहीं सोचा।
그때도 역시 바로 이 믿음이라 이 말이에요. 이 믿음이 있기 때문에 하나님을 기쁘시게 되죠.
ये विश्वास है, क्योंकि हमारे पास ये विश्वास है, इसीलिए हम परमेश्वर को प्रसन्न कर सकते हैं।
그래서 어떠한 불가능도 가능으로 되어졌고 할 수 없는 일, 할 수 있는 일, 할 수 있는 일은 더 잘 되고 이렇게 되어졌던 걸 봐요.
इस विश्वास के द्वारा सारा का सारा असंभव संभव हुआ है, सब कुछ संपन्न हुआ है।
그래서 없다는 게 뭐 100% 되는 일이 있기 때문에 무엇이나 믿음의 눈으로 보고 믿음으로 하는 그러니까 어떤 세상 방식이지 않고 사람 의뢰하지 않고 그런 거 하지 않고 오직 하나님 전지전능하신 하나님 무엇이나 하실 수 있는 하나님께 믿음으로 다 맡긴다 이 말이에요.
क्योंकि मैंने पूरी तरह से विश्वास किया कि कुछ भी असंभव नहीं है। मैं विश्वास से चीज़ों को देखता हूँ और विश्वास से करता हूँ। मैं संसारिक विधियाँ नहीं अपनाता, ना लोगों की मदद, बल्कि परमेश्वर पर निर्भर रहता हूँ। सर्वशक्तिमान परमेश्वर जो सब कुछ कर सकता है, तो फिर सब कुछ मेरे विश्वास के अनुसार होता है।
그럼 모든 이 믿음대로 된다 이 말이에요. 이렇게 여러분이 늘 듣고 수없이 제 체험과 여러분이 막상 그런 일을 당할 때는 믿음이 오질 않더라고요.
आपने बहुत बार इसे सुना है और बहुत बार अनुभव भी किया है, मगर आप अपना विश्वास नहीं दिखाते जब आप ऐसी चीज़ों का सामना करते हैं,
할 수만 있다면 세상에 의존하고 세상에 저는 세상에 의존하고 되는 건 아무것도 아니에요.
बल्कि आप संसार पर निर्भर होने लग जाते हैं। जब मेरा खून बह रहा था, खून रोकना आसान है, उसके लिए चिकित्सक उपचार है, मगर मैं हॉस्पिटल पर निर्भर नहीं रहना चाहता था।
지혈시키면 돼가지고. 하지만 의존하고 싶다 왜? 아무리 하나님 우리 아버지가 되시고 내, 내 주인이 되시고 그분은 뭘 할 수 있다는 걸 늘 기도하는 목숨이 어떻게 해서 무슨 일을 당하니까 세상에 의지하겠습니까?
क्यों? क्योंकि मैंने अंगीकार किया कि परमेश्वर मेरा पिता है, वो मेरा स्वामी है, वो सर्वशक्तिमान है। मैंने ऐसी प्रार्थना की अपने होंठों से, तो अब मैं संसार पर कैसे निर्भर रह सकता था? और अगर मैं रहता तो मैं झूठा बन जाता, इसीलिए मैं मरना पसंद करता।
그러면 그동안 기도했던 것이 거짓말이 돼버리죠. 그러니 차라리 죽는 그리 못하겠다 이 말이에요.
मैंने परमेश्वर से प्रार्थना की थी कि परमेश्वर पिता, मैं विश्वास करता हूं कि आप सब कुछ कर सकते हैं, आप सर्वशक्तिमान परमेश्वर हैं।
내가 하나님 믿습니다. 전지전능하시고 무엇이나 하시는 하나님 그런 일을 당하니까 세상에 내가 하나님 믿음, 믿었던 고백이 다 뭐냐 이 말이에요.
और अब विपरीत स्थिति में यदि मैं संसार पर निर्भर रहता तो मेरे अंगीकार का क्या होता?
다 거짓말이 돼버리죠.
ये झूठ बन जाता।
그러니 차라리 죽음을 택하지.
इसलिए मैं मरना पसंद करता।
그리 할 수는 없다 이 말이에요.
यदि आप इस तरह का विश्वास दिखा सकें, सच्चा विश्वास,
이게 참 믿음이다. 이런 믿음을 하나님께 내보인다면 불가능이 어디 있겠고 그 믿음대로 안 될 일이 어디 있겠느냐 이 말이에요.
तो फिर क्या असंभव हो सकता है? तो फिर क्या है ऐसा जो विश्वास के द्वारा ना हो सके?
그래서 히브리서 11장 5절에 하나님께서는 믿음을 기뻐하신다.
परमेश्वर विश्वास से प्रसन्न होता है, जैसे कि इब्रानियों ग्यारह छह में लिखा है।
에녹은 믿음을 하나님
हनोक ने अपने विश्वास से परमेश्वर को प्रसन्न किया और परमेश्वर दोषरहित चाल चलन से प्रसन्न होता है, जैसे कि नीति वचन ग्यारह अध्याय बीस पद में लिखा है।
그래서 죽음을 보지 않고 한치를 기쁨받았다. 또 잠언 11장 20절에 행위가 온전한 자를 기뻐하신다. 행위가 온전한 자.
इसीलिए परमेश्वर उनसे प्रसन्न होता है जो विश्वास योग्यता से काम करते हैं, जैसे कि नीति वचन बारह बाईस में लिखा है।
잠언 12장 22절에 진실이 행하는 자를 기뻐하신다. 진실이 행하는 자를 기뻐하신다. 잠언 15장 8절에서는 정직한 자의 기도를 기뻐하신다.
और धर्मी जन की प्रार्थनाओं के द्वारा भी, जैसे कि नीति वचन पंद्रह आठ में लिखा है।
여러분이 정직하게, 정직하게 행하고 정직하게 속이지 아니하고 내게 지금 어떠한 예?
यदि आप विश्वास योग्य बने और धर्मी बने, दूसरों को धोखा ना दें। आप एक ऐसी स्थिति का सामना कर रहे हैं जिसमें आपको कुछ मिलियन डॉलर्स का नुकसान होने वाला है,
내가 만약 속이지 않는다면 몇 억이 손해가 그래도 속이지 아니하고 몇 억 손해 가는 거고 내가 속여서 거짓말쟁이 되는 거 거짓말 하는 자가 되는 거고 당장 유익을 위해서 몇 억의 수입이 있다면 그냥 자기가 내가 속이, 속인다 그런 게 아니고 정말 몇 억이 왔다 갔다 한다 해도 내가 속이지 않고 정직한 자라 이런 정직한 자의 기도를 하나님이 기뻐하신다.
परंतु आप दूसरों से झूठ नहीं बोलते। मेरा मतलब है इसके बावजूद भी आप दूसरों को धोखा नहीं देते ताकि आपका नुकसान ना हो या फिर आपको उससे कुछ फायदा हो जाए। तो परमेश्वर ऐसे विश्वास योग्य और धर्मी हृदय से और प्रार्थनाओं से प्रसन्न होता है। और अगर परमेश्वर प्रसन्न हो तो बस उतना बहुत है।
하나님이 기뻐하시면 되는 거지요.
आपको क्या करना है? सिर्फ परमेश्वर से प्रेम करना है और परमेश्वर का प्रेम पाना है।
하나님 사랑하고 하나님 사랑받으면 되는 거죠.
जब परमेश्वर आपसे प्रसन्न हो
더군다나 하나님 기뻐하고 하나님 기쁨이 된다면 더군다나 다 되는 거라 이 말이에요.
तो फिर ऐसा क्या है जो आप ना कर सकें?
아니 될 게 뭐가 있습니까?
바로 여러분이 이와 같이 행할 때 하나님께서는 여러분을 기뻐하실 것이고 그렇다면 분명 여러분의 마음의 소원을 들어주시지요.
जब आप इस तरह से अभ्यास करते हैं तो परमेश्वर आपसे प्रसन्न होगा और वो निश्चित रूप से आपकी हृदय की इच्छाओं को पूरा करेगा।
이처럼 하나님의 말씀이 살아있다는 것을 체험하게 되는 것입니다.
और इस तरह से आप अनुभव करेंगे कि परमेश्वर का वचन जीवित है।
그런데 이렇게 살아있는 하나님의 말씀이 혼과 영과 및 관절과 골수를
और अब प्रभु कहता है, ऐसा परमेश्वर का जीवित वचन आत्मा और प्राण को और गांठ और गूदे गूदे को वार पार छेदता है।
우리 인간은 아담의 범죄 영이 죽어 혼 속에 갇혀 있었는데 주님을 영접하여 성령을 받으면 죽었던 영이 살아나죠.
क्योंकि आदम ने पाप किया, इसलिए मनुष्य का आत्मा प्राण के अंदर मृतक दशा में पाया जाता है। परंतु वह आत्मा जीवित हो जाता है जब परमेश्वर का वचन उस प्राण में प्रवेश करता है।
이게 죽었다고 하는 영이 죽었다고 하는 생명이었는데 죽음으로 와서 그래서 혼의 사람이 됐고 영의 사람이 그래서 영이 죽었다고 하는 것은 그렇죠.
आदम मूल रूप से जीवित आत्मा था, मगर जब आत्मा मर गया तो वो शारीरिक जन बन गया और उसका प्राण उसका स्वामी बन गया। अब वो प्राण का जन था, आत्मा का जन नहीं।
완전히 죽어버렸다는 게 아니고 어, 바로 혼 속에 갇혀서 활동을 못하게 됐다.
मैंने आपको पहले से ही बता दिया है कि इसका मतलब क्या है कि आत्मा मरा हुआ है। इसका मतलब यह है कि आत्मा प्राण के अंदर कैद है, जो कुछ नहीं कर सकता।
전혀 자기 스스로는 활동할 수 없다 이 말이에요. 이게 죽은 자, 죽은 것 같다 이 말이에요.
इसलिए ऐसा कहा जाता है कि आत्मा मरा हुआ है।
그리고 열심히 하나님의 말씀을 통해 혼을 깨뜨려 나가는 만큼 이제 영을 감싸고 영을 꼭 잡고 이 혼을 깨뜨려 나가야 된다 이 말이에요.
जितना मेहनत के द्वारा आप अपने प्राणों को तोड़ते हैं, परमेश्वर के वचन के द्वारा आपको अपने प्राणों को तोड़ देना है जिसने आपकी आत्मा को तय में रखा हुआ है।
나가는 만큼 점점 영은 더 강하게 살아나는 것이죠.
उतनी ही जागृत आपकी आत्मा बन जाएगी और उतना ही बड़ा और मज़बूत आपका विश्वास बन जाएगा।
힘으로 강하게 그래서 믿음이 자꾸 성장한다 이 말입니다. 하나님의 말씀이 혼을 깨뜨리고 영을 더욱 왕성하게 활동하도록 하시는 것이지요.
यह परमेश्वर का वचन है जो आपके प्राणों को तोड़ता है और आपकी आत्मा को और भी अधिक सक्रिय बनाता है और फिर वह गांठ और गूदे गूदे को वार पार छेदता है।
그러면서 관절과 골수를 찔러 쪼개게 되는데 관절이란 육적으로 뼈와 뼈가 맞닿는, 맞닿아 있는 부분입니다.
शारीरिक रूप से गांठ शरीर का वो हिस्सा होता है जहाँ दो हड्डियाँ मिलती हैं।
뼈와 뼈가 맞닿아 있는 부분을 관절이라고 한다.
वो वो हिस्सा होता है जहाँ दो हड्डियाँ मिलती हैं। तो फिर कैसे परमेश्वर का वचन गांठ को छेदता है?
그렇다면 하나님의 말씀이 어떻게 이 관절을 찔러 쪼갠다는 것일까요? 여기서 말씀하신 관절이란 영적으로 여러분이 스스로 만들어 놓은 틀을 의미합니다.
आत्मिक रूप से गांठ का मतलब है आपकी अपनी सोच की रूपरेखा। आपकी अपनी सोच की रूपरेखा।
스스로 만들어 놓은 틀. 이 틀이란 여러분이 지금까지 자라면서 보고 듣고 배운 모든 것에 의해 형성된 것으로 결국 수많은 비진리들이 집결되어 만들어졌지요.
ये रूपरेखा उन तमाम चीज़ों से मिलकर बनी होती हैं जो आपने देखा, सुना और सीखा है। दूसरे शब्दों में, यह असंख्य असत्यों के द्वारा निर्मित हुई हैं।
그런데 여러분이 여기서 자기 의와 자기 틀을 구분해야 합니다.
मगर आप योग्य होनी चाहिए कि आप स्वयं की धार्मिकता को स्वयं की रूपरेखा से अंतर कर सकें।
자기 의란 자기가 옳다 하는 것이죠.
स्वयं की धार्मिकता का मतलब है इस बात पर ज़ोर देना कि आप सही है।
부부싸움 하는 게 왜 부부싸움을 해요?
पति पत्नी में क्यों झगड़ा होता है?
자기가 옳다니까 부부싸움을
उनमें झगड़ा होता है क्योंकि वे अपनी बात पर ज़ोर देते हैं कि वे सही है।
결혼 전에는 자기 옳다 하지 않거든요.
शादी से पहले वे नहीं कहते कि वही सही है।
상대를 사랑하죠.
वे एक दूसरे से प्रेम करते हैं।
여자는 남자를, 남자는 여자를 너무 사랑하니까 뭐, 너 웬만하면 져주고 상대의 마음에 맞춰주려고 해요.
वे एक दूसरे की अच्छी बात को अपनाने की कोशिश करते हैं और वो सोचते हैं कि वे अच्छे पति पत्नी बनेंगे, मगर शादी करने के बाद पूरी की पूरी स्थिति
이게 자기가 옳다고 안 하는 거예요. 그러니까 아유, 서로 마음에 쏙 들고 아유, 저 사람과 내가 결혼하면 행복하겠다 하고 결혼했는데 결혼하고 나니까 완전히 달라지더라 이 말이에요.
बदल जाती है। हालाँकि वो सोचते थे कि वे अच्छे पति पत्नी बनेंगे, मगर वो अपनी ही स्वयं की धार्मिकता पर ज़ोर देने लग जाते हैं।
그땐 자기 의가 나온다. 특히 남편, 남편 의가 나온다.
आमतौर पर सबसे पहले पति अपनी स्वयं की धार्मिकता दर्शाता है।
남편은 아내는 나를 섬겨야 돼. 자기의 의가 먼저 나온다.
पति सोचता है कि उसकी पत्नी को उसकी सेवा करनी चाहिए, मगर जब पत्नी ऐसा नहीं करती
너 나를 맞춰줘야 되고 나를 섬겨야 되고 잘해줘야 되고. 근데 그렇게 못할 때는 다툼이 여러 가지 이제 다툼이 일어나죠.
तो फिर वो एक दूसरे से वाद विवाद करने लग जाते हैं और झगड़ा करने लग जाते हैं। स्वयं की धार्मिकता से एक व्यक्ति यह सोचता है कि वही सही है।
자기 의가 자기가 옳다 하는 것이 아니라 우리 교회도 마찬가지. 교회 모든 교육자의 무엇이야?
इस चर्च पर भी यही लागू होता है। तमाम शाखा कलिसियाएँ, तमाम मिशंस और लीडर्स स्वयं की धार्मिकता की वजह से आप सभा के लोगों के साथ मेल मिलाप नहीं रख पाते।
자기가 옳다고 하는 자기 의가 의 때문에 성도와 화평을 이루지 못하고 성도 화평을 이루지 못하고 화평이 이루지 못하면 사단이 역사하고 교회가 부흥할 수가 없다.
जहाँ कोई मेल मिलाप नहीं रहता, शैतान काम करना शुरू करता है और फिर कोई जागृति नहीं होती।
자기가 옳다고 하는 자기 의라는 것이 없어져야 한다 이 말.
इसलिए कोई स्वयं की धार्मिकता नहीं होनी चाहिए।
또 사람이 온전히 진리로 변화되기 전에는 이처럼 자기 보기에 옳다고 하는 자기 의가 있게 됩니다.
जब तक कि कोई व्यक्ति सत्य से पूरी तरह से ना बदल जाए, हर व्यक्ति के अंदर अपनी स्वयं की धार्मिकता रहती है।
진리로 변화되기 전에는 자기 보기에 옳다고 하는 자기 의가 누구나 있다 이 말입니다.
जब तक आप सत्य से ना बदल जाएँ, आपके पास अपनी स्वयं की धार्मिकता होगी, मगर ये स्वयं की धार्मिकता भी संसार के असत्य से निर्मित होती हैं,
하지만 이러한 자기 의도 결국은 세상으로부터 입력된 비진리들로 인해 생겨났죠. 세상에 비진리를 마치 진리인 것처럼 잘못 알고 가르침 받으며 입력했기 때문에 자기 보기에 옳다고 하는 자기 의가 생겨나게 된 것입니다.
क्योंकि एक व्यक्ति को असत्य ऐसे सिखाया जाता है जैसे मानो वो सत्य हो, और इस वजह से उसके अंदर अपनी स्वयं की धार्मिकता होती है और अपने ही मानक के मापदंड के अनुसार वो सोचता है कि वो सही है।
그런데 진리인 하나님의 말씀을 듣게 되면 그때부터 참된 진리가 무엇인지를 알아서 진리에 어긋나는 자기 의를 하나하나 발견하며 버려나가게 되지요.
परंतु जब वो परमेश्वर के वचन के सत्य को सुनने की कोशिश करता है, तब उसे ज्ञात होता है कि वास्तविक सत्य क्या है, और फिर वो स्वयं की धार्मिकता को दूर करने की कोशिश करता है जो कि परमेश्वर के सत्य के विरुद्ध है।
그런데 이렇게 자기 의를 발견해 버리고자 해도 그것이 잘 안 되는 경우가 있습니다.
परंतु कभी-कभार जिसे बदलना है उसे ढूंढना बहुत मुश्किल होता है, इसलिए स्वयं की धार्मिकता से मुक्ति पाना भी उतना ही मुश्किल है।
그것은 이미 자기 의가 굳어지면서 자기 틀을 만들어 놓았기 때문입니다.
वो इसलिए क्योंकि लोग अपनी स्वयं की रूपरेखा तब बनाते हैं जब उनकी स्वयं की धार्मिकता दृढ़ता से अपने स्थान पर परिपक्व हो जाती है।
다시 말해 자기 틀이란 자기가 옳다고 하는 자기 의가 나름대로 체계가 잡혀 굳어진 것이라 할 수가 있습니다.
दूसरे शब्दों में, स्वयं की रूपरेखा स्वयं की धार्मिकता का एक सुदृढ़ रूप है, जिसमें एक व्यक्ति सोचता है कि वही सही है और वह भी उसके अपने ही मापदंड के आधार पर।
자기 의가 이제 각자 나름대로 다 달라요.
आपके पास भी अपनी धार्मिकता होती है, और जब यह स्वयं की धार्मिकता एक सुदृढ़ रूप ले लेती है तो यह स्वयं की रूपरेखा बन जाती है।
나름대로 체계가 잡혀서 굳어져 버렸다. 그래서 어떤 사람은 성격 자체가 틀이 되기도 하고 어떤 사람은 자기가 알고 있는 지식 자체가 하나의 틀이 되어 버리기도 하지요.
कुछ लोगों में यही रूपरेखाएं उनका व्यक्तित्व बन जाती हैं और कुछ दूसरों में उनका एकत्रित ज्ञान उनकी रूपरेखा बनती हैं।
어떤 사람은 교양이 틀이 되기도 하고 교양도 마찬가지.
कभी कभार उनकी संस्कृति रूपरेखा बन जाती हैं और तहजीब के साथ भी ऐसा ही है।
자기가 어떻게 배워서 입력시키고 성장 어떻게 자기 교양이 옳은 걸로 알죠.
निर्भर करता है कि वे कैसे पले बड़े हैं, उन्होंने क्या सीखा है, उसी के आधार पर उनकी अपनी तहजीब होती है और उन्हें लगता है कि वो सही है।
그래서 교양을 옳다고 하면 그래도 옳은 했는데 세계를 두루 나라마다 교양이 다르다.
मगर अगर आप विदेश में जाएंगे तो आपको मिलेगा कि हर देश की अपनी अपनी तहजीब है।
나라마다 교양. 내가 옳다고 하는 교양이 다른 나라에서 전혀 옳지 않는 것이 얼마든지
जिसे आप सही समझते हैं वो दूसरे देश में बिल्कुल भी सही नहीं हो सकता।
그러니 내 교양만 옳다고 주장할 것도 못 되는 거죠.
इसीलिए आपको केवल अपनी ही तहजीब को सही नहीं कहना चाहिए।
우리가 악수를 해도 그래요.
उदाहरण के लिए हाथ मिलाना, आपको ऐसा लग सकता है कि धीमे से दूसरे के हाथ को पकड़ना और हिलाना वही सही है, मगर अगर आप किसी दूसरे देश में जाएँगे तो वे बड़ी मजबूती से उसे पकड़ते हैं और ज़ोर ज़ोर से हिलाते हैं।
악수를 잡고 딱 이렇게 어디든 가면 악수 흔들어야 돼. 상대가 잡고 반갑다고 흔드니까 딱 흔들어야 돼. 그, 그, 그런 나라 가보면 그분만 그런가 보고 다른 사람도 대부분 또 그날 또 잡으면
कुछ देशों में धीमे से वो आपका हाथ पकड़ते हैं, मगर दूसरे देशों में वो इस तरह से हिलाते हैं।
어떤 사람 살짝 나라마다 달라지는 것도.
और अगर हम बात करें, मेरा मतलब है सबका तरीका अलग अलग होता है।
그러니까 우리가 이제
आप नमस्कार करने का तरीका देखें, हालाँकि वो काफ़ी सामान्य रहता है, मगर हर देश का अपना होता है।
교양이 있지만 또 나라마다 그만큼 다른 걸 볼 수 있어요. 인사법도 다 다르지 않습니까? 해외에서 오신 반갑다 인사하면 어떻게 해요?
उनका अपना अनोखा तरीका रहता है नमस्कार करने का। क्या आपने देखा नहीं विदेशी मेहमान वो मुझे गले लगाते हैं?
악수하기 전에 먼저 끌어안지 않습니까?
मुझसे हाथ मिलाने से पहले वो मुझे गले लगाते हैं।
반가우면 한쪽에 딱 이렇게 하고 그 다음에 바꿔서 또 얼굴 이렇게. 대부분 인사법이 그거예요. 해외에서 인사.
कुछ लोग सबसे पहले मुझे गले लगाते हैं और फिर हाथ मिलाते हैं और फिर मुझे अपनी अच्छी अच्छी बातों से अभिवादन देते हैं।
처음에 악수를 해요. 먼저 악수하고 그 다음에 반갑다고 먼저 끌어안고 양쪽
जब वे बहुत ही उत्साहित होते हैं, उनका चेहरा बदल जाता है, वे मुझे गले लगाते हैं।
그리고 악수를 하고 인사말을. 그래서 이렇게 다 다르고 또 교양을 넘어서 반가울 때는 다르고 다른 걸 봐요.
इसलिए आपको अपनी रूपरेखा नहीं बनानी चाहिए और ना ही उस पर चिपके रहना चाहिए।
그러니까 어느 틀을 만들었고 그것만 옳다고 주장해도 안 되는 것이라 이거예요.
इसलिए बिल्कुल भी कोई रूपरेखा ना बनाएं, ना ही उस पर चिपके रहें। कभी कभार संस्कृति रूपरेखा बन जाती है, स्वाद रूपरेखा बन जाती है, या फिर
어떤 사람은 교양이 틀이 되기도 하고 어떤 사람은 취향이 틀이 되기도 하며 어떤 사람은 행동이 틀이 되기도 하는 등 다양한 형태의 틀이 만들어질 수가 있습니다.
काम अपने आप में रूपरेखा बन जाते हैं। उदाहरण के लिए
그러나 그 틀 중에도 또 기본은
किसी व्यक्ति के पास इस तरह की रूपरेखा हो सकती है
예를 들어 설명하자면 어떤 사람은 영의 사람은 이런 하고 나름대로 자기의 틀을 가지고 있습니다.
और वो सोचता है कि आत्मा का जन्म तो ऐसा होता है, जो भी है।
그런데 이 틀이 만들어지기까지는 자기가 보기에 옳다고 생각하는 많은 것들, 즉 자기 의가 쌓여왔죠.
जब तक यह रूपरेखा ना बन गई, उस समय तक बहुत सारी चीजें जिन्हें वो सही समझता था, दूसरे शब्दों में स्वयं की धार्मिकता एकत्र होती रही।
우리 영으로 들어오는 영적으로 못 들어가는 분들은 다 이런 경우에 선한 정말 선하게 온유하게 사실 말씀대로 사는 분들인데도 영에서 친절의 온영으로 들어가지 못해요.
ये मामला उन लोगों के साथ होता है जो संपूर्ण आत्मा में नहीं आए हैं। वे सब के सब परमेश्वर के वचनानुसार जीते हैं, वो दीन है, नम्र है, परंतु वो आत्मा के स्तर में रुक जाते हैं, संपूर्ण आत्मा के स्तर में नहीं आ पाते।
바로 이런 경우가 많다 이 말이에요. 자기의 보기에 옳다고 생각하는 많은 것들, 진리라고 하는 것들, 이것이 자기 의가 이렇게 자기 의가 쌓여왔습니다.
वे अपनी स्वयं की धार्मिकता बना बैठते हैं और इस स्वयं की धार्मिकता के आधार पर
이러한 자기 의들이 쌓여지다 보면 그것을 바탕으로 영의 사람에 대한 자기 틀이 생겨나게 되었다는 말입니다.
एक व्यक्ति अपनी ही स्वयं की रूपरेखा बना बैठता है। आत्मा के जन्म के विषय में
그러니 이런 사람은 다른 사람에게 자기 의를 강요하여 힘들게 자기는 힘들게 하면서도 자기는 상대를 힘들게 한다는 전혀 생각을 못하는 거예요.
वो अपनी स्वयं की धार्मिकता दूसरों पर भी डाल सकता है। इस कारण से दूसरे असुविधा को महसूस करते हैं और मुश्किल महसूस करते हैं, और वो एहसास ही नहीं करता कि वो दूसरों को कितनी मुश्किलें पैदा करता है, क्योंकि उसके पास अपनी ही स्वयं की धार्मिकता है।
자기가 진리로 만들어 틀이기 때문에 자기가 옳다고 100% 옳다고 생각하니까.
지금 옳은 것을 말하고 있다, 진리를 말하고 있다고 생각.
और उसे लगता है कि वो सही है, वो सोचता है कि वो सही काम कर रहा है, वो सत्य बोल रहा है।
상대는 그것 때문에 힘든 거예요. 그걸 못 깨우치나요.
यद्यपि दूसरे उसकी स्वयं की धार्मिकता की वजह से मुश्किल महसूस कर रहे हैं, मगर वो एहसास ही नहीं करता।
내가 옳다고 생각. 또 진리로 나를 틀을
वो अपनी स्वयं की धार्मिकता को दूसरों पर लागू करता है और दूसरों को मुश्किलें पैदा करता है।
그래서 자기 의를 가지하여 힘들게 하기도 하고 자기 틀에 부딪히는 사람에 대해서는 판단하고 정죄하게 되는 것입니다.
इसलिए वो दोष लगा सकता है, लोगों की निंदा कर सकता है, जो लोग उसकी अपनी रूपरेखा के विरुद्ध बोलते या काम करते हैं।
자기는 옳지. 그러니까 상대가 진리를 모른다 생각.
इसलिए वो सोचता है कि वो सही है, वो दूसरों पर दोष लगाता है।
상대 그런다고 해서 판단 정죄.
वो दूसरों पर ऐसे दोष लगाता है कि वे सत्य नहीं जानते।
판단하고 정죄하는 자체는 자기가 그만큼 그 비리의 악이 있다는 깨우치지를 못하는 자기는 판단하고 있다, 정죄하고 있다도 깨우치지도 못하고 그런 틀을 정한다 이 말이에요.
वो दोष लगाता है, निंदा करता है। इसका मतलब यह है कि अभी भी उसके हृदय में असत्य और बुराई है। वो एहसास ही नहीं करता। वो अपनी स्वयं की धार्मिकता और रूपरेखा के आधार पर दूसरों पर दोष लगाता और निंदा करता है।
그렇기 때문에 그런 분들 아무리 영으로 들어왔다 해도 모든 사람과 화평을 이루지 못합니다.
इसलिए यद्यपि वो आत्मा में आ गया है, मगर वो सभी के साथ मेल मिलाप नहीं रखता।
모든 사람과 더불어 화평을 이루어야 되는 거예요.
हालाँकि उसे सभी लोगों के साथ मेल मिलाप रखना चाहिए।
화평을 이룰 수가 없다. 간혹 어떤 사람은 비록 자기 안에는 틀이 강하게 굳어져 있음에도 겉으로는 다른 사람에게 자기 의를 주장하지 않으며 별로 부딪히지도 않는 것 같아 보이는 경우가 있는데 대신 이런 사람은 다른 사람의 말이나, 말이나 권면에 대해서도 자기 틀로 강하게 막고 있기 때문에 결국 자신의 모습을 발견할 수 없어서 변화되기도 어렵다는 사실입니다.
कभी कभार कुछ ऐसे भी लोग होते हैं जो ऐसे लगते हैं कि वे अपनी स्वयं की धार्मिकता दूसरों पर लागू नहीं करते। इसलिए वे ऐसे दिखते हैं कि दूसरों से उनका कोई विवाद नहीं, यद्यपि उनकी रूपरेखाएँ दृढ़ता से परिपक्व होती हैं। मगर इस तरह के लोग दूसरे लोगों की बातों को रोकते हैं या उन्हें डांटते हैं अपनी स्वयं की रूपरेखा के कारण। इसलिए वे वास्तविकता में अपने आप को ढूंढ नहीं पाते और उनके लिए अपने आप को बदलना मुश्किल होता है।
근데 자기 안에 틀이 강하게 굳어져 있음에도 겉으로는 다른 사람 자기를 주장하지 않으면 별로 부딪히지도 않는 것 같아 보인다 이 말입니다.
उनकी स्वयं की धार्मिकता बहुत कड़ी होती है, मगर वो अपनी स्वयं की धार्मिकता दूसरों के ऊपर लागू नहीं करते और इस तरह से वे दूसरों से बात विवाद नहीं करते।
그러지만 다른 사람의 그런 권면이나 또는 자기 틀로 강하게 이런 막고 있기 때문에 자기 받아들이지 않는다.
इसलिए ऐसा लग सकता है कि वो ठीक है, मगर उनकी स्वयं की धार्मिकता के कारण वो दूसरों के परामर्श या दूसरों से डांट खा नहीं पाते। इस तरह से वो अपने आप को ढूंढ नहीं पाते।
그래서 결국 자신의 모습을 발견할 수가 없다. 누구의 권면이든 받아들일 수 있어야 자기를 발견할 수 있는 건데 상대를 다 무시해버리니까.
वो योग्य होने चाहिए कि वे दूसरों के परामर्श प्राप्त कर सके ताकि अपने आप को ढूंढ सकें, मगर वो उसका इनकार करते हैं और वो दूसरों को इनकार करते हैं, उन्हें अनदेखा करते हैं।
자기를 발견할 수 없는 누가 자기를 발견케 하겠습니까? 자기를 발견케 할 사람은 자기 더 강한 더욱 권세와 능력이 강한 자가 지적을 받을 때야만이 이제야 깨어질 수가 있다.
कौन ऐसे लोगों को मदद करेगा उन्हें ढूँढने में? उन्हें किसी ऐसी व्यक्ति की आवश्यकता होगी जो ज़्यादा तगड़ा हो, जिसका अधिकार ज़्यादा बड़ा हो। केवल तभी जब वो दर्शाएगा तभी वो एहसास कर पाएँगे कि वो क्या है।
그것도 처음부터 깨어지는 게 아니에요. 많은 대화를 통해 깨우침을 주고 자기를 찾는 것이 필요한.
मगर ऐसे व्यक्ति से मिलना आसान नहीं होता जो इतना ऊँचा हो।
그러니 그런 자기보다 더 영적 권세와 이런 능력과 대화하기가 쉽지 않기 때문에 자기 틀을 발견한다고 하는 것이 너무 어려운 거예요.
इसलिए उनके लिए मुश्किल होता है अपने आप को ढूंढना, और वो बहुत से वर्ष बर्बाद कर देते हैं जबकि वो ऐसा अंगीकार करते हैं अपने होठों से कि परमेश्वर से वे प्रेम करते हैं।
그래서 이런 분들은 그냥 수년 평생을 해야 돼요.
विशेष सेमिनार्स के दिन उन्हें अवश्य ही परमेश्वर का वचन सुनना चाहिए और परमेश्वर का अनुग्रह प्राप्त करना चाहिए।
하나님 사랑한다. 그래서 늘 교육이란 게 있는 거죠.
तब वे अपने वास्तविक आपे को ढूंढ सकते हैं और अपने आप को बदल सकते हैं।
교육을 통해서 나의 마음을 가다듬고 은혜를 받고 자기를 발견할 수 있는 이런 시간들이 있지 않습니까?
इसीलिए
그러니 이러한 자기 틀은 어떻게든 깨뜨려 버려야 하지요.
आपको हर तरीके से अपनी स्वयं की रूपरेखा तोड़ देनी चाहिए और यह केवल परमेश्वर के वचन से संभव है।
이것은 오직 하나님의 말씀으로만 가능한 일입니다.
कभी कभार कुछ ऐसे लोग होते हैं जिनकी स्वयं की रूपरेखा इतनी मज़बूत होती है कि परमेश्वर के वचन के लिए कोई स्थान ही नहीं होता।
때로는 자기 틀이 너무 강하여 하나님의 말씀이 좀처럼 들어갈 틈이 없는 사람도 있지요.
मगर परमेश्वर दबाव से कभी भी उनके हृदय के द्वार नहीं खोलता और ना ही उनके हृदय में दबाव से वचन डालता है, क्योंकि यह न्याय के विरुद्ध है।
그러나 하나님께서는 강제로 마음을 열게 하셔서 들어가게 하시지 않습니다. 공에 어긋나기 때문이지요. 예, 자, 누구나 다 하나님께서 강제로 마음문을 열고 하나님의 말씀이 들어가게 하신다면 원수마귀 사단이 그것은 공에 맞지 않다고 송사하지 않겠습니까?
यदि परमेश्वर हृदय खोले और दबाव से वचन उनके हृदय में डालें तो क्या आपको लगता नहीं कि शत्रु दुष्ट और शैतान दोष लगाएगा कि यह न्याय के विरुद्ध है और ये न्यायिक नहीं है?
자기 스스로가 조금이라도 마음을 말씀을
केवल तब जब स्वयं से अपना हृदय खोलता है और परमेश्वर का वचन ग्रहण करता है, तभी वह वचन उसके हृदय में आ सकता है।
하나님의 말씀이 들어갈 수 있는 이것이 바로 사실입니다.
वो है न्यायिक ढंग से।
따라서 자신에게 틀이 있음을 인정하고 겸비한 자세로 마음의 문을 하나님의 말씀을 받아들이는 자세가 되어 있다면 아무리 단단한 틀이라 해도 결국은 하나님의 말씀으로 깨뜨려 나갈 수가 있지요.
इसलिए जब तक आप इस बात को माने कि आपके अंदर स्वयं की रूपरेखा है और दीनता से वचन को ग्रहण करने की कोशिश करें तो फिर आपकी व्यक्तिगत रूपरेखा कितनी ही कठोर क्यों ना हो, परमेश्वर के वचन से वो टूट जाएगी। और अब यहाँ लिखा है कि परमेश्वर का वचन गुदे गुदे को वार पार छेदता है।
다음으로 하나님의 말씀은 골수를 찔러 쪼갠다 하셨는데 골수란 육적으로 뼈에 내부에 있는 조직으로서 영적으로는 세미하면서도 뿌리 깊게 박혀있는 죄악을
गुदा एक नर्म तत्व होता है जो हड्डी के अंदर होता है। आत्मिक रूप से यह बुराई को दर्शाता है, जो बहुत छोटी होती हैं और जिनकी जड़ें गहरी होती हैं।
뼛속 깊숙한 곳에 있는 골수와 같이 죄악의 뿌리들도 사람의 마음속 깊은 곳에 뿌리 내려 자리 잡고 있지요.
गुदे के समान जो हड्डियों की गहराई में होता है, बुराई की जड़ भी लोगों की हृदय की गहराई में जाती हैं। दूसरे शब्दों में, गुदा बुराई को दर्शाता है जो बुराई हृदय की गहराई में छुपी हुई होती हैं।
그러므로 골수란 다른 말로 표현하자면 마음속 깊은 곳에 내재되어 있는 악이며 본성 속의 악 또는 피 속의 악도 여기에 해당한다 할 수가 있습니다.
स्वभाव की बुराई या फिर बुराई जीवन ऊर्जा में, वो सब इसी आत्मिक गुदे से संबंध रखती हैं।
오직 말씀의 검으로만이 이러한 깊은 악의 모양까지도 찔러 쪼개 뽑아낼 수가 있는 것이지요.
केवल परमेश्वर के वचन की तलवार ही इस तरह की गहरी बुराई को छेदती हैं। मगर
그렇다 해서 무조건 하나님의 말씀만 있으면 관절과 골수까지 찔러 쪼갤 수 있는 것은 아닙니다.
इसका मतलब यह नहीं कि परमेश्वर का वचन बिना किसी शर्त के गुदे गुदे या गांठ गांठ को वार पार छेदेगा।
능히 관절과 짚어줄 수 있는 영의 말씀이어야 하며 그 말씀을 증거하는 사람에게 말씀의 권세가 따라야 하지요.
वचन अवश्य ही आत्मिक रूप से इतना पर्याप्त होना चाहिए कि गांठ और गुदे को जांच सकें और जो व्यक्ति वचन को प्रचार करता है, उसके पास वचन के ऊपर अधिकार होना चाहिए।
이처럼 놀라운 하나님의 말씀, 즉 좌우의 말씀의 검을 가지신 주님께서 버가모 교회에 말씀하십니다.
प्रभु, जिसके पास परमेश्वर के वचन में ऐसी सामर्थ्य है, जो दोधारी तलवार के समान चोखी है, वो पिरगुमन की कलीसिया से बात करता है। तेरह पद में वो कहता है, मैं यह तो जानता हूँ कि तू वहाँ रहता है जहाँ शैतान का सिंहासन है।
13절 전반절에 내가 거기 사는 것을 내가 아노니 거기는 사단의 위가 있는 했죠. 사단의
जहाँ शैतान का सिंहासन है।
사단의 회의가 아니고 사단의 위가 있는 앞서 서머나 교회에 대해 설명하면서 사단의 회의에 대해서는 말씀드렸습니다.
शैतान की सभा नहीं, शैतान का सिंहासन। मैंने आपको शैतान की सभा के बारे में बताया था, जब मैं स्मुरना की कलीसिया के बारे में आपको बता रहा था।
그런데 오늘 본문에 나오는 사단의 위란 사단의 회와는 다르지요.
और अब यह शैतान का सिंहासन शैतान की सभा से अलग है।
사단의 위란 사단이 임해 있는 상태를 가리킵니다.
शैतान का सिंहासन उस स्थान को दर्शाता है जहाँ शैतान बैठता है।
이는 육적으로 볼 때 당시 버가모 교회가 위치해 있는 곳이 우상들로 가득 차 있던 상황을 말씀하신 것이지요.
यह दर्शाता है कि पिरगुमन की कलीसिया ऐसे स्थान में स्थित थी जहाँ मूर्ति पूजाएँ भरी हुई थी।
버가모는 당시에 소아시아에서 가장 중요한 도시 가운데 하나로서 정치와 학문의 중심지였는데 그러면서 동시에 사치가 난무하고 많은 우상을 숭배하는 도시였습니다.
पिरगुमन उन दिनों में एशिया माइनर का एक प्रमुख शहर माना जाता था। यह राजनीति और अध्ययन का केंद्र था। यह शहर फिजूल खर्ची और मूर्ति पूजा का नगर था, शहर था।
로마의 지배하에서는 황제 숭배도 심했지요.
रोम के साम्राज्य के अधीन वे सम्राट की भी आराधना करते थे।
버가모에는 제우스 신전을 비롯하여 디오니소스 신전, 아테네 신전, 아스클레피오스 신전을 비롯하여 로마 황제 숭배를 위한 세 개의 거대한 신당들, 갖가지 우상 숭배 신전들이 가득 차 있었습니다.
पिरगुमन श्राइन और मंदिरों से भरा हुआ था, जैसे कि ज्यूस का मंदिर, डायोनेसिस, एथेंस का मंदिर और एस्क्लेपियस का मंदिर। और साथ ही रोम सम्राट की आराधना करने के लिए तीन विशाल श्राइन्स बनाई गई थी। वहाँ पर एक विशेष मंदिर था,
그 중에 특히 아스클레피오스 신전은 뱀을 섬기는 신전이었죠.
एस्क्लेपियस का मंदिर। वो वो स्थान था जहाँ सांप की आराधना होती थी। जब आप तीर्थ यात्रा पर जाते हैं, आपको वहाँ पर एक मंदिर मिल सकता है जहाँ पर सांप की पूजा होती है।
성지순례 다니다 보면 이렇게 이런 이렇게 둘러다 보면 뱀을 숭배하는 그런 신전이 있는 것도 보게 됩니다. 계시록 12장 9절 전반절에 큰 용이 내어 쫓기니 옛 뱀, 곧 마귀라고도 하고 사단이라고도 하고 온 천하를 꿰는 자를 말씀하고 뱀은 사단을 상징하지요.
जिस तरह से Prakaashit Vaakya बारह नौ में लिखा है, और वह बड़ा अजगर अर्थात वही पुराना सांप जो इबलीस और शैतान कहलाता है और सारे संसार का भरमाने वाला है, सांप शैतान को दर्शाता है।
이처럼 버가모 교회가 위치해 있던 버가모는 사단의 위가 있는 곳이었기에 주님께서는 이러한 환경 가운데서 신앙생활하는 버가모 교회를 향해 내가 어디 사단 내가 아노니 거기는 사단의 위가 있는 자라고 하신 것입니다.
पिरगुमन ऐसा शहर था जहाँ शैतान का सिंहासन था। पिरगुमन की कलीसिया वहाँ पर अपना विश्वासी जीवन इस तरह के वातावरण में जी रही थी। इसलिए प्रभु कहता है कि मैं जानता हूँ कि तू वहाँ रहता है जहाँ शैतान का सिंहासन है, जहाँ शैतान का सिंहासन है।
그러니 이런 곳에서 신앙생활하는 성도들이 얼마나 심하게 핍박을 받았겠습니까?
पिरगुमन की कलीसिया के सदस्यों ने कितनी गंभीरता से सताव को सहा
그래서 주님의 충성된 증인이었던 안디바도 그곳에서 순교를 당하게 되죠.
और प्रभु का विश्वास योग्य साक्षी अंतिपास उसे वहाँ पर घात किया गया।
13절 후반절에 내가 내 이름을 굳게 잡아서 내 충성된 증인 안디바가 너희 가운데 곧 사단에 거하는 곳에서 죽임을 당할 때에도 나를 믿는 믿음을 저버리지 아니하였도다 했습니다.
तेरह पद में प्रभु कहता है, और मेरे नाम पर स्थिर रहता है और मुझ पर विश्वास करने से उन दिनों में भी पीछे नहीं हटा जिनमें मेरा विश्वास योग्य साक्षी अंतिपास तुम में उस स्थान पर घात किया गया जहाँ शैतान रहता है।
내 이름을 굳게 잡고 내 충성된 증인 안디바가 너희 가운데서 사단에 거하는 곳에서 죽임을 당하였다.
तुम मेरे नाम पर स्थिर रहते हो, तुमने मुझ पर विश्वास से इनकार नहीं किया अंतिपास के दिनों में भी जो तुम्हारे बीच में वहाँ पर घात किया गया।
죽임을 당할 때도 나를 믿는 믿음을 저버리지 아니하였다. 자, 그렇다면 안디바는 어떤 인물이었고 과연 어떻게 순교에 이르게 된 것일까요?
तो ये अंतिपास कौन था और कैसे उसे घात किया गया,
여기에 다음 시간에 계속해서 살펴보겠습니다.
इसके बारे में हम अगले सत्र में देखेंगे।
사랑하는 성도 여러분, 시편 19편 7절에서 9절에서 시편 기자는 노래하기를 여호와의 율법은 완전하여 영혼을 소생케 하고 여호와의 증거는 확실하여 무지한 자를 지혜롭게 하며.
मसीह में प्रिय भाई और बहनों, भजन संहिता उन्नीस अध्याय सात से नौ पद में लिखा है, यहोवा की व्यवस्था खरी है, वह प्राण को बहाल कर देती हैं। यहोवा के नियम विश्वास योग्य है, साधारण लोगों को बुद्धिमान बना देते हैं।
여러분 우리 여호와의 증거 얼마나 여러분 나타나는 모든 기사와 기적 증거가 확실합니까?
परमेश्वर के नियम विश्वास योग्य है, चमत्कार, चिन्ह, अद्भुत कार्य।
확실하게 보여드리죠.
परमेश्वर के नियम बहुत साफ है, उसके बावजूद भी ऐसे लोग हैं जो विश्वास नहीं करते
그래도 의심하고 믿지 않는 사람들이 있잖아요. 예, 확실하여.
और यह साधारण लोगों को बुद्धिमान बना देते हैं।
우둔한 사람 아무리 우둔하고 그런 사람도 이걸 마음의 문을 지혜로운 사람 다
चाहे लोग कितने ही साधारण और जिद्दी क्यों ना हो, वे बुद्धिमान बन जाते हैं जब वो अपना हृदय खोलते और उसे ग्रहण करते हैं।
여호와의 교훈은 정직하여 마음을 기쁘게 증거를 받아들인 사람들은 여러분 마음이 기쁘지 않습니까?
यहोवा के उपदेश सिद्ध है, हृदय को आनंदित कर देते हैं। वे जो ग्रहण करते हैं वे आनंदित होते हैं, है कि नहीं?
그러니까 진리로 영으로 변화되는 사람 기쁘지 않습니까?
वे जो आत्मा में बदल जाते हैं और सत्य में वे खुश होते हैं।
여호와의 계명은 순결하여 눈을 밝게 한다.
यहोवा की आज्ञा निर्मल है, वह आंखों में ज्योति ले आते हैं।
여호와를 경외하는 도는 정결하여 영원까지 여호와의 교훈은 확실하여 다 의로운이
यहोवा का भय पवित्र है, वह अनंत काल तक स्थिर रहता है। यहोवा के नियम सत्य है और पूरी रीति से धर्ममय है।
여기서 말씀하는 여호와의 율법, 여호와의 증거, 여호와의 교훈, 여호와의 계명, 여호와를 경외하는 도, 여호와의 규례란 한마디로 말해서 여호와 하나님의 말씀이지요.
यहोवा की व्यवस्था, यहोवा के नियम, यहोवा के उपदेश, यहोवा की आज्ञाएं, यहोवा का भय, यहोवा का न्याय, ये सारे के सारे परमेश्वर का वचन है।
말씀 안에 다 들어있죠.
ये सब परमेश्वर के वचन में है।
이어지는 10절 말씀에 보면 시편은 이러한 하나님의 말씀에 대해 금 곧 많은 정금보다 더 사모할 것이며 꿀과 송이꿀보다 더 달도다 노래하고 있습니다.
आगे की दस आयत में भजनकार कहता है, वे तो सोने से और बहुत कुंदन से भी बढ़कर मनोहर है, वे मधु से और टपकने वाले छत्ते से भी बढ़कर मधुर है।
금 곧 많은 정금보다 더 사모할 것이며 꿀과 송이꿀보다 더 달도다.
सोने से भी कहीं ज्यादा मधुर है, मधु से भी कहीं ज्यादा मधुर है, टपकने वाले छत्ते से भी बढ़कर मधुर है। परमेश्वर का वचन उसे लेना मुश्किल नहीं है।
하나님의 말씀이 힘들고 어려운 것이 아니라 많은 정금보다도 더 사모되며 먹으면 더 먹고 싶어지는 꿀과 송이꿀보다 더 달다 고백하고 있지요.
भजनकार अपना अंगीकार करता है कि यह सोने से भी कहीं ज्यादा मनोहर है, मधु से भी मधुर है और टपकने वाले छत्ते से भी मधुर है। क्या आपका भी यही अंगीकार है?
여러분이 하나님의 말씀을 이처럼 사모하고 마음에서 달게 받는다면 성결되는 것이 결코 어려운 오래 걸리지도
यदि आप परमेश्वर की इच्छा इतनी अधिक रखते हैं और उसे लेते हैं तो पवित्र होना मुश्किल नहीं होगा और लंबा समय भी नहीं लगेगा, क्योंकि परमेश्वर का वचन दो धारी चोखी तलवार के समान है।
물론 하나님의 말씀은 날선 검과 같아서 혼과 영과 및 관절과 골수를 찔러 쪼개되 때로는 아픔과 고통이 따를 수도 있습니다.
इसलिए जब वह आत्मा, प्राण, गांठ और गोदे को वार पार छेदता है तो उससे आपको दर्द हो सकता है और यह दर्द
이 아픔과 고통이 계속 여러분이 변화되지 않으니까 듣고 흘러버리니까 계속 찌르죠.
लगातार रह सकता है जब तक आप बदल ना जाएं, क्योंकि आप नहीं बदलते इसलिए दर्द दूर नहीं होता।
시간 시간.
जब दर्द असहनीय होता है तो आप में से कुछ चर्च को छोड़ के जा सकते हैं।
너무 아픈 고통이 너무 심해가지고 떠나는 분들이 더러 있죠. 하지만 여러분의 영혼이 죄악으로 인해 고통받고 관절과 골수가 결핵 죄악으로 인해 썩어 들어가면서 받게 될 고통과 아픔을 생각한다면 하나님의 말씀의 검에 찔려 쪼개는 것이 오히려 시원한 기쁨이 된다는 사실입니다.
परंतु यदि आप उस दर्द के बारे में सोचें जिसकी वजह से आपका आत्मा और प्राण आपके पापों के कारण पीड़ित रहता है, और साथ ही यदि आप उस पीड़ा और दर्द के बारे में सोचें जब आपका गांठ और गुदा सड़ जाता है, तो आप एहसास करेंगे कि परमेश्वर के वचन के द्वारा छेदा जाना वो कहीं ज़्यादा आनंददायक है।
그러니 하나님의 말씀을 정금같이 사모하고 송이꽃처럼 달게 여긴다면 어찌하든 말씀을 더 담으려 하게 받아 하게 되지요.
इसलिए यदि परमेश्वर का वचन आपको सोने के समान मनोहर लगता है और टपकने वाले छत्ते के मधु से मधुर लगता है, तो आप निश्चित रूप से और अधिक लेने की कोशिश करेंगे।
하나님의 말씀을 듣고 받아 먹어서 마음의 양식을 삼아 나갈 때 마침내 주님을 닮은 온전한 진리의 사람으로 변화될 수가 있는 것입니다.
आप परमेश्वर के वचन को इस तरह से सुनेंगे और उसे अपना भोजन बनाएँगे। आप आत्मा के जन्म में बदल जाएँगे।
그러므로 여러분 시편 119편 103절 말씀처럼 주의 말씀의 맛이 내게 어찌 그리 단지요.
मुझे आशा है कि आप सब ऐसा अंगीकार कर सकें कि तेरे वचन मुझको कैसे मीठे लगते हैं। वे मेरे मुँह में मधु से भी मीठे हैं, जैसे कि भजन संहिता 119 103 में लिखा है।
주의 말씀의 맛이 내게 어찌 그리 단지요. 내 입에 꿀보다 더하니이다.
आप योग्य होने चाहिए कि इस तरह का अंगीकार आप कर सकें।
바랍니다. 이런 분이 되어야죠.
आप होने चाहिए और आपको करना चाहिए।
네, 그리고 이렇게 말씀을 사랑하고 사모하는 사람이라면 말씀을 생각을 하셨으니 당연히 하나님을 중심에서 사랑하게 되죠.
यदि आप इस तरह के व्यक्ति हैं जो परमेश्वर के वचन की लालसा और इच्छा रखते हैं, क्योंकि कहा गया है कि परमेश्वर वचन है, तो आप अपने हृदय की गहराई से परमेश्वर से प्रेम करेंगे।
이러한 여러분이 되셔서 살아 하나님의 말씀이 여러분의 삶 풍성한 열매를 맺히시기를 주님의 이름으로 축원합니다.
आप इस तरह से बन सकें ताकि जीवित परमेश्वर का वचन आपके जीवन में बहुतायत के फल उत्पन्न कर सकें। हमारे प्रभु यीशु मसीह के नाम से मैं प्रार्थना करता हूँ।